दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे फूलगोभी में आने वाले मुख्य रोग और उसके लिए होने वाले स्प्रे के बारे में। फूलगोभी की फसल में शुरुआती अवस्थाओं से लेकर लास्ट तक कौन-कौन से रोग आते हैं मुख्यतः और किस तरह से आप उसको कंट्रोल कर सकते हो, कौन-कौन से स्प्रे आपको काम में लेने पड़ते हैं। क्योंकि दोस्तों फूलगोभी की फसल में शुरुआती अवस्थाओं से लेकर लास्ट तक कई तरह के रोग आपको देखने को मिलते हैं, कई तरह के कीटों का अटैक भी फूलगोभी में होता है। तो आपको यहाँ पर जानकारी होना ज़रूरी है कि उसके लिए कौन-कौन से स्प्रे आपको कौन-कौन सी अवस्थाओं में और कौन-कौन से रोगों की रोकथाम के लिए कौन-कौन से इंसेक्टिसाइडों का उपयोग आपको करना चाहिए। कंप्लीट जानकारी के लिए आज का ये वीडियो आपको कंप्लीट वॉच करना है। चैनल पे नए हैं या सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि समय-समय पे आपको खेतीबाड़ी से रिलेटेड वीडियोज मिलते रहे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुरेश और आप देख रहे हैं Khet kisan jhunjhunu. दोस्तों फूलगोभी की प्लांटेशन के बाद में हमें कई तरह के रोगों का अटैक हमें फूलगोभी की फसल में देखने को मिलता है, जैसे रस चूसने वाले कीटों का अटैक बहुत ज़्यादा देखा जाता है, ब्लाइट वगैरह की समस्या भी कई बार देखी जाती है और उसके बाद में सुंडी की जो प्रॉब्लम होती है वो बहुत ज़्यादा देखी जाती है। सुंडी का अटैक एक बार अगर आपकी फसल में हो जाता है तो उसके बाद में पत्तों को भी वो डैमेज करती है, पत्तों को डैमेज करेगी तब भी आपका फूल खराब होगा, फूल की क्वालिटी खराब होगी और प्लांट्स की जो ग्रोथ हो वो भी वहीं पर रुक जाती है। और उसके बाद में सुंडी का अटैक अगर बढ़ जाता है तो उसके बाद में वो फूल को भी डैमेज करना शुरू कर देती है। इसी तरह से इंसेक्ट जो होते हैं यानी रस चूसने वाले जो कीट होते हैं, जैसे थ्रिप्स हुआ, वाइट फ्लाई हुई और जो मच्छर वगैरह होते हैं जो रस चूसते रहते हैं, उसकी वजह से पत्तियां खराब हो जाती है, उसकी वजह से भी आपको फूल गोभी में काफ़ी नुकसान उठाना पड़ सकता है। उसी तरह से ब्लाइट की समस्या जो आती है वो भी बहुत ज़्यादा देखी जाती है, उसकी वजह से भी जो है आपके जो पत्ते हो जाए फूल गोभी के, उसमें ब्लैक कलर के या ब्राउन कलर के धब्बे वगैरह बनने शुरू हो जाते हैं और पत्ते जो है किनारों की तरफ से शुरुआती अवस्थाओं में जलने शुरू हो जाते हैं। और कई बार तो आपकी फसल बड़ी हो जाती है तब भी ये समस्या बहुत ज़्यादा देखी जाती है, यानी जो पत्ते होते हैं वो जलने शुरू हो जाते हैं, खराब होने शुरू हो जाते हैं और उसके बाद में आपके फूल की जो क्वालिटी है वो खराब हो जाती है और इसका सीधा असर आपके उत्पादन पर पड़ता है। तो दोस्तों इस तरह से हमें अपनी फूलगोभी की फसल में कई तरह के कीटों का अटैक देखने को मिलता है और अगर इन कीटों की रोकथाम के लिए शुरुआती अवस्थाओं में अगर हम कोई स्टेप नहीं लेते हैं, कोई स्प्रे वगैरह नहीं करते हैं, या हमें इन कीटों की रोकथाम के लिए हमें मालूम नहीं होता है कि यहाँ पर कौन-कौन से स्प्रे हमें करने चाहिए, कौन-कौन से स्प्रे कौन-कौन सी बीमारियों में करने चाहिए, अगर इस तरह का नॉलेज हमारे पास नहीं होता है या स्प्रे हम नहीं करते हैं तो इसका सीधा असर हमारे उत्पादन पर पड़ता है और इसके चलते हमारा उत्पादन जो है वो काफ़ी डाउन आ जाता है। और दोस्तों कई बार तो इन कीटों का प्रकोप इतना ज़्यादा बढ़ जाता है कि फूलगोभी की फसल से हमें जितना प्रॉफिट या जितना उत्पादन मिलना चाहिए उतना प्रॉफिट हम नहीं निकाल पाते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि अगर आपको अपनी फूलगोभी की फसल में रस चूसने वाले कीटों का प्रकोप दिखाई देता है यानी कि वाइट फ्लाई हुई, थ्रिप्स हुआ या आपके जो मच्छर वगैरह होते हैं, इस तरह का प्रकोप अगर आपको अपनी फूलगोभी की फसल में दिखाई देता है तो किस तरह से आपको उसकी पहचान करनी है और कौन-कौन से स्प्रे यहाँ पर आपको काम में लेने हैं। सुंडी की रोकथाम के लिए और ब्लाइट की रोकथाम के लिए हम आगे बात करेंगे। अगर कई बार आपकी फूलगोभी की फसल में ब्लाइट वगैरह का भी अटैक हो जाता है, यानी कि पत्तों के ऊपर ब्लैक और ब्राउन कलर के धब्बे वगैरह हो जाते हैं, उसकी वजह से भी आपका उत्पादन काफ़ी डाउन आ जाता है। सुंडी की रोकथाम के लिए और पत्ती धब्बा रोग यानी कि ब्लाइट वगैरह की शिकायत अगर आपकी फूलगोभी की फसल में आ जाती है, इनके बारे में हम आगे बात करेंगे। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि आपकी फसल में अगर रस चूसने वाले कीटों का प्रकोप अगर दिखाई दे रहा है तो पत्तियां जो है वो आपको ऊपर से मुड़ती हुई दिखाई देंगी, पत्तों में आपको सलवटें भी दिखाई दे सकती हैं, या रस चूसने वाले कीट अगर आपको अपनी फूलगोभी की फसल में दिखाई दें तो यहाँ पर आपको काम में लेना है थाइमाथोक्सम 25%, जो कि डब्ल्यू जी फॉर्म में आपको मिल जाता है, यानी कि पाउडर फॉर्म में आपको मिलेगा। और उसकी जो खुराक आपको रखनी है वो आप 8 से 10 ग्राम प्रति 15 लीटर स्प्रे टैंक के हिसाब से इसकी खुराक रख सकते हैं और ये स्प्रे आप यहाँ पर निकाल सकते हैं। और इसकी जगह आप एमिडाक्लोप्रिड 17% जो आता है वो भी आप निकाल सकते हैं। और अगर दोस्तों आपकी फूलगोभी की फसल थोड़ी बड़ी अवस्था में है तब आप यहाँ पर एमिडाक्लोप्रिड 70% में जो आता है वो भी आप यहाँ पर काम में ले सकते हैं। उसकी खुराक भी आपको उतनी ही रखनी है, यानी कि 8 से 10 एम एल प्रति 15 लीटर स्प्रे टैंक के हिसाब से आपको स्प्रे कर देना है। ये स्प्रे निकालने के बाद में आपको अपनी फूलगोभी की फसल में रस चूसने वाले जितने भी कीट हैं उनका अटैक आपको देखने को नहीं मिलेगा। दोस्तों इन दोनों इंसेक्टिसाइड में से आप चाहे किसी भी तरह के इंसेक्टिसाइड का स्प्रे निकालें, यानी कि चाहे आप थाइमाथोक्सम का निकालें, चाहे आप एमिडाक्लोप्रिड का निकालें, इनके साथ में आप एक फंगिसाइड आपको ज़रूर ले लेना है। इसके लिए आप पावर ग्रो कंपनी का मेंडोज आता है वो आप काम में ले सकते हैं, या फिर आप धानुका कंपनी का धनुस्टिन के नाम से एक फंगिसाइड आता है जिसमें कार्बनडाजिम होता है 50%, ये भी आप काम में ले सकते हैं। दोनों में से जो भी आपको मिल जाता है वो आप काम में ले सकते हैं। फंगिसाइड की खुराक आपको 40 ग्राम प्रति 15 लीटर स्प्रे टैंक के हिसाब से रखनी है। लेकिन दोस्तों अगर आपको अपनी फूलगोभी की फसल में पत्ती धब्बा रोग यानी कि ब्लाइट जैसी समस्याएं भी देखने को मिल रही हैं, यानी कि फूलगोभी के पत्तों के ऊपर ब्राउन या ब्लैक कलर के धब्बे दिखाई दे रहे हैं, इस तरह की समस्या अगर आपको देखने को मिल रही है तो यहाँ पर आपको फंगिसाइड दूसरा काम में लेना है। इसके लिए दोस्तों बायर कंपनी का एक फंगिसाइड आता है कोनिका नाम करके, वो आप यहाँ पर काम में ले सकते हो, जिसके अंदर 45% कॉपर ऑक्सीक्लोराइड होता है और 5% कासुगाइमासिन होता है, जो कि पत्ती धब्बा रोग अगर आपको अपनी फसल में देखने को मिल रहा है उसके लिए काफ़ी असरदार है और काफ़ी अच्छा काम करता है। ये फंगिसाइड यहाँ पर आपको काम में लेना है। अगर आपको इस तरह की दिक्कतें दिखाई दें तो एमिडाक्लोप्रिड और थाइमाथोक्सम जो इंसेक्टिसाइड का आप स्प्रे कर रहे हैं उसी के साथ में ये फंगीसाइड आपको ऐड कर लेना है। और अगर रस चूसने वाले कीटों का अगर आपको अटैक नहीं भी देखने को मिल रहा है तब भी आप फंगीसाइड का स्प्रे जब भी करें उसके साथ में एक इंसेक्टिसाइड आपको ज़रूर काम में ले लेना है, या इंसेक्टिसाइड का स्प्रे निकालें तो उसके साथ में फंगीसाइड आपको ज़रूर ऐड कर लेना होता है, क्योंकि ताकि आपको बार बार इस जो है इंसेक्टिसाइड का और फंगीसाइड का स्प्रे ना निकालना पड़े। तो अगर आपको अपनी फूलगोभी की फसल में ब्लाइट जैसी समस्याएं देखने को मिले तो आप ये फंगीसाइड स्प्रे निकाल सकते हैं। दोस्तों अब बात कर लेते हैं कि आपकी फूलगोभी की फसल में सुंडी, हरी लट या इल्लियों का अगर प्रकोप हो जाता है तब आपको क्या करना है, कौन सा इंसेक्टिसाइड काम में लेना है और कैसे इनकी पहचान करनी है। अगर आपकी फूलगोभी की फसल में लट का प्रकोप हो जाता है तो वो क्या करती है कि आपकी फूलगोभी के जो पत्ते होते हैं उनको शुरुआती अवस्था में उनको खाना शुरू करती है। कई बार आपने देखा होगा कि पत्तों के अंदर छेद से आपको दिखाई देने लगते हैं, यानी कि छेद करना शुरू कर देती है और उसके बाद में धीरे धीरे जब आपकी फूलगोभी की फसल में फूल बनना शुरू होता है वो हरी लट आपके फूल को भी नुकसान पहुंचाना शुरू कर देती है, यानी कि फूल को भी डैमेज करना शुरू कर देती है अथवा फूल को खाना शुरू कर देती है और उसके बाद में आपके फूल की जो शेप है पूरी तरह से बिगड़ जाती है, फूल पूरी तरह से ख़राब हो जाता है और मंडी में ऐसे फूल की कोई डिमांड नहीं होती है। कहने का मतलब है कि सुंडी की वजह से भी आपका जो उत्पादन है वो काफ़ी प्रभावित हो जाता है। अगर पत्तियों में इसका प्रकोप ज़्यादा हो जाता है तो पत्ते भी इतने ज़्यादा डैमेज कर देते हैं कि उसके बाद में आपके फूल जो निकलेंगे वो भी ठीक तरह से नहीं निकलेंगे। अगर फूल गोभी के पत्ते ही खराब हो जाते हैं तो फूल की क्वालिटी भी आपको अच्छी नहीं मिलती है। तो दोस्तों अगर आपको अपनी फूलगोभी की फसल में हरी सुंडी, लट अथवा इल्लियों का प्रकोप दिखाई दे तो यहाँ पर आप एमामेक्टिन बेंजोइट पाँच परसेंट एस जी फॉर्म में आता है, ये इंसेक्टिसाइड यहाँ पर आप काम में ले सकते हैं। खुराक की यहाँ पर अगर हम बात करें तो आठ से दस ग्राम प्रति पंद्रह लीटर स्प्रे टैंक के हिसाब से आपको इसकी खुराक रखनी है। जैसे ही आपको अपनी फूलगोभी की फसल में सुंडियों का जो अटैक है वो दिखाई दे या हरी लट जो है वो आपको दिखाई दे या पत्तियों में नुकसान आपको दिखाई देने लगे, तब आप इसका जो स्प्रे है वो निकाल सकते हैं। ये स्प्रे निकालने के बाद में जो इल्लियों का प्रकोप आपकी फूलगोभी की फसल में है वो तुरंत प्रभाव से जो है कंट्रोल हो जाएगा। दोस्तों अगर आपकी फूलगोभी की फसल में इल्लियों का अटैक ज़्यादा है, इससे कंट्रोल नहीं हो रहा है, तो यहाँ पर आप कोराजोन भी इस्तेमाल कर सकते हो। लेकिन कोराजोन आपको तभी इस्तेमाल करना है जब एमामेक्टिन बेंजोइट से ये बीमारी जो है कंट्रोल नहीं होती है, तभी आपको कोराजोन इस्तेमाल करना है, क्योंकि ये काफ़ी हैवी हो जाता है और कॉस्टली भी ज़्यादा आता है। तो इसको आप लास्ट में इस्तेमाल कर सकते हैं जब आपको लगे कि इल्ली का प्रकोप बहुत ज़्यादा है, एमामेक्टिन बेंजोइट से कंट्रोल नहीं होता है, तभी आपको इस तरह इसका जो इस्तेमाल है वो करना है। तो कोराजन की खुराक की यहाँ पर अगर हम बात करें तो केवल पाँच एम एल प्रति पंद्रह लीटर स्प्रे टैंक के हिसाब से आपको इसकी खुराक रखनी है। अगर आपको अपनी फूलगोभी की फसल में इस तरह की कोई भी बीमारियाँ दिखाई दे तो बताए गए स्प्रे आप बीमारियों की शुरुआती अवस्थाओं में अगर काम में लेंगे तो आपकी जो फूलगोभी की फसल में किसी भी तरह की अगर आपको बीमारी दिख रही है तो वो पूरी तरह से कंट्रोल हो जाएगी। आज के वीडियो में दी गई जानकारियाँ अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।